हाँ दोस्तों, क्या हाल चाल, एक बार फिर से स्वागत करते हैं हम आपका Fantasy Playing 11 के इस यूट्यूब चैनल पर। बता दें कि Bangladesh की क्रिकेट टीम अभी भारत दौरे पर है, यानी कि भारत आई हुई है, जहां Bangladesh को दो मैचों की टेस्ट सीरीज खेलनी थी, वहीं तीन मैचों की T20I series खेलनी थी। आपको बता दें कि दो मैचों की टेस्ट सीरीज का समापन हो चुका है और इस मुकाबले को भारतीय टीम ने काफी शानदार तरीके से, काफी आसान तरीके से जीत लिया, यानी कि दो जीरो से भारतीय टीम ने दो टेस्ट मैचों की सीरीज को जीत करके Bangladesh की टीम को एक तरह से क्लीन स्वीप कर दिया है। खैर, लेकिन आज हम बात करेंगे भारत बनाम Bangladesh की T20 series के बारे में, जो कि तीन मैचों की T20 series खेली जानी है, जिसका आगाज 6 अक्टूबर से होने वाला है। जानेंगे इससे पहले कि अब तक कितने मुकाबले हो चुके हैं इन दोनों टीमों के बीच में और किसका पड़रा रहा है खूब सारा भारी। खैर, सबसे पहले हम आपको बता दें कि 6 अक्टूबर से होने जा रहा है तीन मैचों की T20 series का पहला मुकाबला, और यह मुकाबला यानी कि पहला मैच आपको ग्वालियर के new Madhavrao Scindia cricket stadium में देखने को मिलेगा। हम आपको बता दें कि यह पहला मौका होगा जब ग्वालियर के माधवराव सिंधिया क्रिकेट स्टेडियम में कोई पहला अंतर्राष्ट्रीय T20 मुकाबला खेला जाएगा। ऐसे में आपको यहाँ के पिच रिकॉर्ड्स नहीं मिल पाएंगे। हाँ, पिच के बारे में आप समझ सकते हैं कि आपको किस तरह से पिच होने वाला है यहाँ, और वो आपको छह तारीख को ही पता चलेगा। खैर, दोनों टीमों के बीच अब तक हुए T20I मुकाबले के बारे में बात कर ली जाए तो हम आपको बता दें कि भारत और Bangladesh के बीच अब तक चौदह T20I match खेले जा चुके हैं, लेकिन इसमें Bangladesh ने महज एक ही मैच जीता है। जी हाँ, जी हाँ, चौदह खेले गए मुकाबले में Bangladesh ने महज एक ही मुकाबले जीते हैं और भारत ने तेरह मैचों में जीत करके एक बड़ी कामयाबी हासिल की है। यानी कि आप तेरह एक का रेशियो देख सकते हैं और ये भी देख सकते हैं कि T20I मैचों में भारतीय टीम Bangladesh की टीम पर कैसे पहले से ही डोमिनेट करते आ रही है। दोनों टीमों के बीच आखिरी खेले गए मुकाबले के बारे में बात कर ली जाए तो हम आपको बता दें कि साल 2024 में 22 जून को दोनों टीमों के बीच आखिरी मुकाबला खेला गया था और इस मैच में भारत ने 50 रन से जीत हासिल की थी। खैर, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि वह कौन सा मुकाबला था, चूंकि 14 मुकाबले दोनों टीमों के बीच में खेले गए हैं और एक ही मैच Bangladesh की टीम ने जीती है, तो वह कौन सा मुकाबला था जिसे Bangladesh की टीम ने जीता था। खैर, हम आपको बता दें कि वह साल 2019 का मुकाबला था। इस दौरान भी Bangladesh की टीम टीम India के दौरे पर थी और तब कप्तान रोहित शर्मा थे और उनकी कप्तानी में दिल्ली में यह मुकाबला खेला जा रहा था। इस दौरान भारत ने बैटिंग करते हुए छह विकेट के नुकसान पर एक सौ अड़तालीस रन बनाए थे और Bangladesh ने केवल तीन विकेट के नुकसान पर यह मुकाबला जीत लिया था और यह लक्ष्य को छह सौ एक सौ छियालीस रन के लक्ष्य को हासिल कर लिया था। तो 2019 का एकमात्र मुकाबला था जिसे Bangladesh की टीम ने जीता था। इससे पहले और इसके बाद अभी तक कोई भी T20I मुकाबला Bangladesh ने भारत के खिलाफ नहीं जीता है। खैर, अगर भारत और Bangladesh के बीच सबसे ज्यादा विकेट चटकाने वाले खिलाड़ी के बारे में बात कर ली जाए तो हम आपको बता दें तो हम आपको बता दें कि यह युजवेंद्र चहल है। हालांकि चहल अभी टीम का हिस्सा नहीं है, लेकिन इस खिलाड़ी ने भारत और Bangladesh के बीच T20I series में सबसे ज्यादा विकेट यानी कि नौ विकेट चटकाने का कारनामा किया है और यह कारनामा युजवेंद्र चहल ने छह मैचों में किया है। वहीं भारत और Bangladesh के बीच एक T20I series में सर्वाधिक विकेट लेने का रिकॉर्ड दीपक चाहर के नाम दर्ज है। इस खिलाड़ी ने तीन मैचों की T20I series में आठ विकेट चटकाने का कारनामा किया है। वहीं दूसरी ओर Bangladesh की तरफ से तेज गेंदबाज अल अलीम हुसैन ने भारत के खिलाफ T20 मैचों में सर्वाधिक आठ विकेट लिए हैं और उन्होंने यह मुकाम सात मैचों में हासिल किया है। अगर दोनों टीमों के स्क्वाड के बारे में बात कर ली जाए तो सबसे पहले हम India के बारे में बात करते हैं। बता दें कि उसकी T20I स्क्वाड कुछ इस प्रकार से है, जिसमें कप्तान सूर्य कुमार यादव हैं, इसके अलावा अभिषेक शर्मा, संजू सैमसन विकेट कीपर के तौर पर, इसके अलावा रिंकू सिंह, हार्दिक पांड्या, रियान पराग, नीतीश कुमार रेड्डी, शिवम दुबे, वाशिंगटन सुंदर, रवि बिश्नोई, वरुण चक्रवर्ती, जितेश शर्मा विकेट कीपर के तौर पर हैं। इसके अलावा अर्शदीप सिंह, हर्षित राणा और मयंक यादव का नाम शामिल है। अगर Bangladesh के स्क्वाड के बारे में बात कर ली जाए तो हम आपको बता दें कि इसमें शामिल है नजमुल हसन शांतो जो कि कप्तान हैं, उसके अलावा तंजीद हसन तमीम, परवेज हुसैन इमोन, इसके अलावा तौहीद हिरदोई, महमूदुल्लाह, वहीं लिटन दास, जाकिर अली, मेहदी हसन मिराज, मेहदी हसन, रिशाद हुसैन, मुस्तफिजुर रहमान, तस्कीन अहमद, शोरीफुल इस्लाम, तंजीम हसन और रकीबुल हसन शामिल है। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की वीडियो, उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपसे लेते हैं विदा, धन्यवाद।